है। फिर आता है theory of primary mental abilities. उसमें थोड़ा सा और इवेलुएट करके थर्स्टन ने ये इंट्रोड्यूस किया था कि हमारे अंदर कुछ एक इन्नेट प्राइमरी मेंटल एबिलिटीज़ होती हैं। वो सेवन एबिलिटीज़ ऐसी होती हैं जो कि एक दूसरे पे डिपेंडेंट नहीं होती हैं, जो कि इंडिपेंडेंट होती हैं एक दूसरे से। वो कौन सी एबिलिटीज़ हैं? वो है वर्बल कॉम्प्रिहेंशन, यानी कि आप कितने अच्छे से वर्ड्स को समझते हैं, उनका कॉम्प्रिहेंड करते हैं, उनको वर्बली आप यूज़ कर सकते हैं, आप आइडियाज़ मिला सकते हैं। फिर आता है न्यूमेरिकल एबिलिटीज़, यानी कि आप अगर वर्बल वर्बली आप आपका कंपैरिजन अच्छा नहीं है, कॉम्प्रिहेंशन अच्छा नहीं है, पर आप न्यूमेरिकल एबिलिटीज़ में आपका जो एनालिसिस है, आपका जो नंबर्स को समझने का जो स्किल है, जो कि एक आपकी एबिलिटी है, वो आपकी अच्छी हो सकती है। नेक्स्ट आता है स्पेशल रिलेशनशिप्स। स्पेशल रिलेशनशिप आपका विजुअलाइजिंग पैटर्न में आता है, फॉर्म्स में आप किस कितने अच्छे से शेप्स को समझ सकते हैं जो आपके सामने हैं। फॉर एग्जांपल ये आर्किटेक्ट्स में बहुत अच्छा इसमें रिलेशन माना जाता है, बहुत ही अच्छा स्किल होता है आर्किटेक्ट्स में, वो शेप्स को और डिज़ाइंस को बहुत ही इनडेप्थ तरीके से समझते हैं। फिर आपका आता है परसेप्चुअल स्पीड, यानी कि आप किसी भी चीज़ को किस तरह कितने तेज़ी से आप परसीव करते हैं, उसकी डिटेलिंग्स को आप कितने तेज़ी से समझते हैं। फिर आता है वर्ड वर्ड फ्लुएंसी, यानी कि आप किसी भी वर्ड को कितने फ्लुएंटली यूज़ कर सकते हैं या फिर कितने और फ्लेक्सिबल तरीके से यूज़ कर सकते हैं, ये आपका स्पीकिंग स्किल में भी काउंट होता है। फिर आपके स्किल आता है मेमोरी की, कि आप में कितनी अच्छी और कितनी एक्यूरेट मेमोरी है रिकॉल करने की या फिर रिट्रीव करने की, आप किस कितने अच्छे चीज़ों को रिकग्नाइज़ कर सकते हो एक ही बार में देख कर उनको, ये आपकी मेमोरी स्किल्स एबिलिटीज़ बताता है। फिर आता है इंडक्टिव रीजनिंग। इंडक्टिव रीजनिंग यानी कि आप डिराइव करते हैं किसी भी बड़े कॉन्सेप्ट्स को एक छोटे प्रेजेंटेड फैक्ट्स में या छोटे कॉन्सेप्ट में आप उसको फ़िल्टर आउट कर सकते हो। ये आपकी इंडक्टिव रीजनिंग, इसको हम क्रिएटिव रीजनिंग भी कहते हैं या फिर क्रिएटिव स्किल्स में भी ये यूज़ होता है। तो ये कुछ सेवन एबिलिटीज़ थी जो थर्स्टन ने दी थी और ये प्राइमरी या फिर जो इन्नेट तरीके से हम सब में प्रेजेंट होती हैं। अब आते हैं हायरार्किकल मॉडल ऑफ इंटेलिजेंस पे। ये मॉडल दिया था आर्थर जेंसन ने और ये मॉडल बात करता है कि हम हमारी जो अंडरस्टैंडिंग है या फिर हमारी जो कंसेप्चुलाइजेशन है, ये दो लेवल ऑफ हायरार्की में होती है। यानी कि पहला लेवल जो है वो एसोसिएटिव लर्निंग है, जहाँ पे हम जो चीज़ पढ़ते हैं वो हम एज इट इज़ याद कर लेते हैं, यानी कि इसको रोट लर्निंग भी कहते हैं। जनरली कुछ बच्चे या फिर काफ़ी बड़े भी ऐसा करते हैं, जो वो पढ़ लेते हैं उसको एज इट इज़ रट लेते हैं, इसको रटना कहते हैं, जिसमें जो इनपुट है वो सिमिलर होता है आउटपुट के, यानी कि जो आपने पढ़ा उसको आपने एज इट इज़ लिख दिया या फिर याद कर लिया। वहीं पे लेवल टू आता है कि आप उसको जो आपने पढ़ा है उसको एक थोड़ा सा इन डेप्थ तरीके से समझ रहे हो, अपनी कॉग्निटिव कॉम्पिटेंसी लगाकर उसको आपने अपने हिसाब से समझा है, उस कॉन्सेप्ट को समझा है, ना कि सिर्फ याद किया है। और जस्ट बिकॉज़ आप उसको समझ जाते हो तो आप उसको अपने हिसाब से मोल्ड कर सकते हैं या फिर अपने हिसाब से आप प्रेजेंट कर सकते हैं।
नेक्स्ट थ्योरी की बात करते हैं जो कि है स्ट्रक्चर ऑफ इंटेलेक्ट की। ये थ्योरी दी थी जे पी गिलफोर्ड ने और इस थ्योरी में इन्होंने इंटेलेक्ट को या इंटेलिजेंस को एक स्ट्रक्चर देने की कोशिश की थी। इस स्ट्रक्चर के तीन मेन कंपोनेंट्स हैं, तीन मेन डायमेंशंस हैं। पहला है ऑपरेशंस, जो कि है cognition, memory, recording, retention, divergent production और कन्वर्जेंट प्रोडक्शन। तो ये छः तरह की ऑपरेशंस हैं जिनकी इन्होंने बात की थी। ऑपरेशंस ये वो चीज़ें हैं जो हम एक किसी पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट में या किसी एक पर्टिकुलर वर्ड में, नंबर में हम लगाते हैं। यानी कि आप किसी भी एक वर्ड को याद करते हो तो हम उस वर्ड को याद कर रहे हैं, हम उस वर्ड को प्रोड्यूस कर रहे हैं, तो उस प्रोडक्ट के साथ हम क्या कर रहे हैं वो डिटरमाइन करता है हमारा ऑपरेशन। नेक्स्ट आता है कंटेंट। कंटेंट है नेचर ऑफ मटेरियल और information on which intellectual operations are performed. यानी कि जो ऊपर हमने ऑपरेशंस की बात की थी वो हम जिन चीज़ों पे अप्लाई करते हैं उसको हम कंटेंट कहते हैं। कंटेंट को हम पांच तरीके से डिफाइन करते हैं, एक विजुअल, एक auditory, symbolic, semantic and behavioural. तो इन इन सभी तरीके के कंटेंट पर हम ऑपरेशंस अप्लाई करते हैं। थर्ड आता है प्रोडक्ट्स। हम जिन कंटेंट पे ये ऑपरेशंस अप्लाई करते हैं और जो लास्ट में जो एंड रिजल्ट आता है उसको हम प्रोडक्ट कहते हैं। प्रोडक्ट होते हैं हमारे units, classes, relations, systems, transformations या फिर इम्प्लीकेशंस। इसको एक एग्जांपल से समझने की कोशिश करते हैं। अगर मैं आपसे पूछूं कि write down ten list of words which starts from the letter A, तो अब आप सोचेंगे कि ऐसे कौन से दस वर्ड्स हैं जो ए लेटर से स्टार्ट हो रहे हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि मैंने आपसे वर्ड्स पूछा है तो जो वर्ड्स हैं वो आपका कंटेंट आ जाता है। और अगर मैं आपसे पूछूं कि राइट डाउन या फिर मेमोराइज दोज थिंग्स, तो अगर मैं आपको मेमोराइज़ करने को बोलता हूं कि आप याद कीजिए तो वो मेमोरी रिकॉर्डिंग में आ जाता है। अगर मैं आपको कहता हूं कि राइट डाउन दोज थिंग्स तो वो कन्वर्जेंट प्रोडक्शन में आ जाता है। तो ये आपके ऑपरेशंस आ गए। और लास्ट में जो आप लिस्ट ऑफ वर्ड्स मुझको देंगे लिखकर वो सारे प्रोडक्ट्स में आ जाता है। और प्रोडक्ट्स में अगर हम बोलें तो यूनिट्स में हम कह सकते हैं कि आप यूनिट्स उसको प्रोड्यूस करेंगे। तो ये एग्जांपल था गिलफोर्ड की स्ट्रक्चर ऑफ इंटेलेक्ट समझने का। और ऐसे ही ये तो एक एग्जांपल था जिसमें हमने एक कॉम्बिनेशन निकाला है तीनों कंपोनेंट्स में से। ऐसे हम पॉसिबल 180 सेल्स या 180 पॉसिबल कॉम्बिनेशंस हम निकाल सकते हैं। इसका सिंपल मैथ यही है कि six total products, six total elements हमारे ऑपरेशंस में हैं, फाइव कंटेंट में हैं और सिक्स प्रोडक्ट्स में हैं। तो पॉसिबल जितने आउटकम हो सकते हैं वो 180 हो सकते हैं। Next is theory of multiple intelligence. ये हावर्ड गार्डनर ने दी थी और इस थ्योरी में इन्होंने आठ तरीके की डिफरेंट इंटेलिजेंस टाइप्स बताए थे कि आठ तरीके के इंटेलिजेंस होते हैं जो ह्यूमन बींग्स में हो सकते हैं और ये सभी जो हैं एक दूसरे से इंडिपेंडेंट होते हैं।
पहला देखते हैं कि लिंग्विस्टिक। तो लिंग्विस्टिक होता है such people are word smart, articulate, poets and writers. यानी कि इनकी जो वर्ड के साथ पावर है, वर्ड के साथ जो स्किल है, लैंग्वेज जो स्किल्स हैं, ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग होती हैं। सेकंड आता है लॉजिकल एंड मैथमेटिकल रीजनिंग। इसमें आपका साइंटिफिक थिंकिंग और प्रॉब्लम सॉल्विंग जैसी चीज़ें आ जाती हैं। इसमें आप थिंक लॉजिकली करते हैं, क्रिटिकली, एब्स्ट्रैक्ट रीजनिंग आपकी बहुत स्ट्रॉन्ग होती है। आप ओवरव्यू या फिर किसी भी चीज़ का जिस्ट समझ लेते हैं। सिंबल्स एंड मैथमेटिकल प्रॉब्लम्स के साथ आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती है, आप बहुत ही आसानी से उनको समझ लेते हैं। नेक्स्ट आता है स्पेशल या फिर विजुअल इमेजेस और पैटर्न्स का जो इंटेलिजेंस होता है। ये हमने पहले भी थर्स्टन की थ्योरीज में देखा था कि जो फंडामेंटल मेंटल एबिलिटीज़ होती हैं, ये उसमें हमने एबिलिटी पढ़ी थी। और ये बेसिकली है it's forming, using, transforming mental images, यानी कि आप कितने अच्छे से, जैसे हम मैप्स को यूटिलाइज़ कर सकते हैं, आप कितने अच्छे से शेप्स या डिज़ाइन को समझ सकते हैं। तो आपके जितने भी आर्टिस्ट हैं, पायलट्स हैं, स्कल्पचर्स हैं, पेंटर्स हैं, इन सभी को जो डीप अंडरस्टैंडिंग है डिज़ाइंस की, शेप्स की और आर्ट की, तो स्पेशल इंटेलिजेंस में ये सारी काफ़ी कंपोनेंट्स आते हैं। मूविंग ऑन नेक्स्ट, फिर आता है म्यूज़िकल कंपोनेंट, म्यूज़िकल इंटेलिजेंस। इसमें आपकी कॉम्पोजिशन स्किल्स बहुत हाई होती हैं। आप चीज़ों में से साउंड की जो आपकी स्किल्स है, आप साउंड पकड़ लेते हैं काफ़ी अच्छे से, म्यूज़िक क्रिएट कर सकते हैं, साउंड्स क्रिएट कर सकते हैं। तो ये जितनी क्रिएटिव चीज़ें हैं म्यूज़िक से रिलेटेड, साउंड से रिलेटेड, ये आपकी म्यूज़िकल इंटेलिजेंस में आ जाती हैं। नेक्स्ट है बॉडीली काइनेस्थेटिक। तो ये इस तरह की जो इंटेलिजेंस होती है कि आप कितने अच्छे से आप अपने बॉडी को यूज़ कर सकते हैं, अपने कितने अच्छे से बॉडी को कंट्रोल कर सकते हैं, उसमें बॉडी फ्लेक्सिबिलिटी भी आ जाती है। और ये ज़्यादा इंटेलिजेंस एथलीट्स में, डांसर्स में, स्पोर्ट्समैन और या फिर सर्जन्स में अगर हम देखें तो कि उनका जो सर्जरी के टाइम पे हाथ पे जो कंट्रोल है वो बहुत ही अच्छा होता है, बहुत ही ज़्यादा स्किलफुल होता है। तो ये जितनी भी आपकी कंट्रोल ऑफ बॉडी में आता है तो ये बॉडीली काइनेस्थेटिक में इंटेलिजेंस आती है आपकी। नेक्स्ट आता है इंटरपर्सनल इंटेलिजेंस। इंटरपर्सनल यानी कि आपकी दूसरे लोगों से बातचीत कितने अच्छे से, आप दूसरे लोगों की बातें कितने अच्छे से समझ सकते हैं, आप कितने अच्छे से अंडरस्टैंड कर सकते हैं उनके थॉट्स को, उनकी फीलिंग्स को। और इसमें काफ़ी ज़्यादा एम्पैथी का रोल आता है कि आप कितने ज़्यादा एम्पैथेटिक हैं सामने वाले की फीलिंग्स समझने के लिए। ये बहुत ही ज़्यादा काउंसलर्स में आप देखेंगे, काउंसलर्स में या फिर जो ह्यूमनिस्टिक फ़िलासफ़र्स हैं या फिर जो थेरेपिस्ट हैं, तो इनमें काफ़ी ज़्यादा ये इंटेलिजेंस आपको मिलेगी। फिर आता है नेचुरलिस्टिक इंटेलिजेंस। तो ये सेंसिटिविटी टुवर्ड्स नेचर या फिर नेचुरल वर्ल्ड शो करता है। It's the awareness of relationship with the natural world, beauty. आप जितने भी इन्वायरमेंटलिस्ट देखिए या फिर जितने भी जो नेचर लवर्स हैं, चाहे वो वाइल्ड लाइफ के हैं, चाहे वो अंडर वाटर हैं, तो ये सारे ही एक इनमें एक नीश होती है कि ये नेचर को बहुत बेटर तरीके से समझ सकते हैं।
तो अभी तक हमने जितनी थ्योरीज पढ़ी थी, ये साइकोमेट्रिक अप्रोच से मोटिवेटेड थ्योरीज़ हैं। ये सारी थ्योरीज़ बता रही थी कि ऑन एन एवरेज पूरे ग्लोब में कितने, किस तरह से लोग परफॉर्मेंस करते हैं या फिर उनका एक एग्रीगेट अमाउंट ऑफ इंटेलिजेंस हम बात कर रहे थे। पर इन थ्योरीज़ में जो आगे हम पढ़ेंगे वो हैं इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग थ्योरीज़। ये थ्योरीज़ बताती हैं कि एक अंडरलाइंग प्रोसेस क्या होता है कि इंसान जब अपना इंटेलिजेंस यूज़ करता है या फिर वो कौन-कौन सी एलिमेंट्स यूज़ करता है अपने इंटेलिजेंस एक्ट में या फिर जब वो प्रैक्टिकली उसको यूज़ करता है। तो पहली थ्योरी की हम बात करते हैं वो है ट्रायआर्किक थ्योरी ऑफ इंटेलिजेंस। ये काफ़ी पॉपुलर थ्योरी है इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग के एरिया में। ये दी थी रॉबर्ट स्टर्नबर्ग ने 1985 में, and it defines intelligence is the ability to adapt, to shape, to select environment, to accomplish one's goals and those society and culture. ये थ्योरी बेसिकली बात करती है कि हम कल्चर से हमारा इंटेलिजेंस किस तरह से मोटिवेटेड है या फिर हमारे सोसाइटी से किस तरह से हमारे इंटेलिजेंस, हमारे इन्वायरमेंट से किस तरह से हमारे इंटेलिजेंस इन्फ्लुएंस्ड है और हम कितने बेटर तरीके से अपने इन्वायरमेंट में अडेप्ट कर सकते हैं, ये शो करता है हमारी इंटेलिजेंस कितनी है। तो सबसे पहले इसका कंपोनेंट है कॉम्पोनेंशियल। इसको, इस इंटेलिजेंस को हमने तीन कंपोनेंट्स में स्टर्नबर्ग ने डिवाइड किया है। सबसे पहले है कॉम्पोनेंशियल, यानी कि किसी भी एक प्रॉब्लम में या किसी भी सिचुएशन में इंसान कितने अच्छे से उस प्रॉब्लम को एनालाइज कर पाता है, कितने अच्छे से उसको डिवाइड करके देख सकता है, कितने पर्सपेक्टिव से उसको देख सकता है, ना कि सिर्फ एक ही पर्टिकुलर रिजिड तरीके से उस प्रॉब्लम को देखता है। तो इसका ये मानना है कि इतनी अगर कॉम्पोनेंशियल इंटेलिजेंस हमारी अच्छी है, यानी कि हम इंटेलिजेंस को अच्छे से एनालाइज कर सकते हैं, तो हम बहुत ही उसको बेटर तरीके से उस प्रॉब्लम को भी सॉल्व कर सकते हैं। तो इस कॉम्पोनेंशियल कंपोनेंट को इन्होंने तीन पार्ट में डिवाइड किया था। सबसे पहले है नॉलेज एक्विजिशन, यानी कि आप किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व करने से पहले सबसे पहले उसके बारे में नॉलेज एक्वायर करेंगे, यानी कि आप उसको लर्न करेंगे, एनकोड करेंगे, फिर उस इन्फॉर्मेशन को कंबाइन करेंगे और फिर उसको यूज़ करेंगे। तो सेकंड स्टेज, जब आपके पास इन्फॉर्मेशन आ गई है, फिर आप उसको मेटा कंपोनेंट में ले जाएंगे, जो कि सेकंड कंपोनेंट है, यानी कि आप उसको एक प्लान तरीके से करेंगे, आप उसको एक मॉनिटर करेंगे उस इन्फॉर्मेशन को, आपकी जो प्रॉब्लम है उस हिसाब से आप उसको मोल्ड करोगे और उसको फाइनली एक शेप देंगे कि हम इस सोल्यूशन को इस तरह से यूज़ कर सकते हैं। तो फाइनली जब आपने प्लानिंग कर ली है, आपके पास इन्फॉर्मेशन है, तो थर्ड स्टेज जो आपका है वो है परफॉर्मेंस कंपोनेंट, यानी कि आपका जो सोल्यूशन है आप उसको प्रैक्टिकली इम्प्लाई करेंगे अपने सराउंडिंग्स में। तो ये काफ़ी प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस ये शो करता है कि आपके पास भले ही नॉलेज है, पर अगर आप उसको सही से यूज़ नहीं कर पाएंगे तो उस इंटेलिजेंस का फ़ायदा नहीं है। तो ये तीनों ही कंपोनेंट मिलके एक कंपोनेंशियल आपके इंटेलिजेंस बताता है।
सेकंड कंपोनेंट आता है आपका कॉन्टेक्चुअल इंटेलिजेंस। कॉन्टेक्चुअल इंटेलिजेंस यानी कि आप किस कॉन्टेक्ट में, किस कॉन्टेक्स्ट में किस तरीके से आप इंटेलिजेंस को यूज़ करते हैं। यानी कि ये स्ट्रीट स्मार्ट लोगों में बहुत ज़्यादा होता है कि सिर्फ थ्योरेटिकल चीज़ों पे ही नहीं हमें रिलाई करना है, सिर्फ जो हमने बुक्स में पढ़ा है सिर्फ वही नहीं सही है, हम उसको प्रैक्टिकली ऑन स्ट्रीट कैसे यूज यूज़ कर सकते हैं अपनी लाइफ में, वो डिफाइन करता है हमारा कॉन्टेक्चुअल इंटेलिजेंस। थर्ड पार्ट की अगर हम बात करते हैं तो वो है हमारी प्रैक्टिकल इंटेलिजेंस। थर्ड तरीके की इंटेलिजेंस जो बात करते हैं वो है एक्सपीरियंशियल इंटेलिजेंस। तो ये वो इंटेलिजेंस है जो आपको किसी बुक में पढ़ने को नहीं मिलेगी या फिर आप किसी सराउंडिंग से नहीं सीख सकते, ये आप अपने एक्सपीरियंस से ही सीखेंगे, या over the period of time जो आपने शायद गलतियाँ की हैं या फिर जो आपने अपने कल्चर से सीखा है। तो ये काफ़ी एक प्रोडक्ट होता है इंटेलिजेंस जो आपको over the period of time अपनी जनरेशन से जनरेशन को मिलता है। इसका एग्जांपल देख सकते हैं कि मान लीजिए आपके घर में कोई बीमार है, राइट, तो अब ज़रूरी नहीं है कि आप एलोपैथिक दवाई लेंगे या कोई इंग्लिश मेडिसिन लेंगे। सबसे पहले आपके घर में जो दादी हैं या नानी है वो आपको हल्दी का दूध देंगी या फिर आपको हल्दी का पानी देंगी। तो इसमें इसका मतलब ये नहीं है कि उन्होंने कोई बहुत ही एमडी की डिग्री ली है या फिर मेडिकल साइंस पढ़ी है। इसका सीधा सा मतलब ये है कि उन, उनका एक्सपीरियंस ऐसा है, उनके घर में उन्होंने ये देखा है कि जो हल्दी की मेडिसिन है, जो टर्मरिक है, एक बहुत ही ज़्यादा बोन है किसी भी बीमारी को सही करने के लिए। तो ये बहुत ही हाई लेवल की इंटेलिजेंस है जिसके लिए उन्होंने कोई स्टडी नहीं की है, कोई डिग्री नहीं ली है, बट जस्ट बिकॉज उनके पास एक्सपीरियंस है तो वो इंटेलिजेंस यूज़ कर पा रही हैं। तो ये तीन कंपोनेंट्स थे ट्रायर्किक इंटेलिजेंस के। अब बात करते हैं पास मॉडल ऑफ इंटेलिजेंस के बारे में। तो पास मॉडल कहता है कि एक इंटेलिजेंस के प्रोसेस में जब हम इंटेलिजेंस यूज़ करते हैं तो तीन बेसिक तरीके की न्यूरोलॉजिकल हमारा जो प्रोसेस है वो एक्टिव रहता है। पहला है अराउजल एंड अटेंशन, यानी कि हम कोई भी प्रॉब्लम जब फेस करते हैं, कोई भी सिचुएशन आती है, तो हम सबसे पहले अराउज़ होते हैं या फिर उस प्रॉब्लम को अटेंशन देते हैं। तो जस्ट बिकॉज़ हम अराउज़ होते हैं इसीलिए हम पॉसिबली उसको अटेंशन दे पाते हैं। अगर हम अराउज़ नहीं होंगे तो हम उस चीज़ को अटेंड नहीं कर पाएंगे। फॉर एग्जांपल, अगर कोई टीचर आपको कहती है कि कल आपका टेस्ट है, तो एकदम से जो टेस्ट वाली बात है ये आपको अराउज़ कर देती है और आप ऑटोमेटिकली उस चीज़ को अटेंड करेंगे और ध्यान से सुनेंगे। उसके बाद आता है साइमल्टेनियस एंड सक्सेसिव प्रोसेसिंग, यानी कि एक बार जो आपने इन्फॉर्मेशन ले ली फिर आप उसको प्रोसेस करोगे, यानी कि अगर आपको टेस्ट के बारे में पता चल गया है तो आप उसको अपना सिलेबस चेक करेंगे या फिर आप पैरेलली सो, सोचते रहेंगे कि क्या सिलेबस है या फिर क्या टेस्ट है, आपकी कितनी प्रिपरेशन है, तो आप वो सारी इन्फॉर्मेशन सोचते रहेंगे अपने माइंड में। तो ये साइमल्टेनियस तरीके से हो सकती है, यानी कि आप काफ़ी अलग अलग तरीके की इन्फॉर्मेशन, काफ़ी अलग अलग चीज़ों के बारे में एक साथ सोच रहे हैं, टेस्ट के बारे में भी सोच रहे हो आप, आप कल के होमवर्क के बारे में भी सोच रहे हो। तो जब आप सारी चीज़ें पैरेलली सोचते हैं तो इसको हम साइमल्टेनियस प्रोसेसिंग कहते हैं। या फिर जब आप एक के बाद एक सोचते हो, ये कि आपने पहले टेस्ट के बारे में आपने सोचा उसके बारे में कि कैसे करना है, फिर आपने दूसरे बाकी टास्क के बारे में सोचे एक एक करके, तो इस तरीके को हम सक्सेसिव प्रोसेसिंग कहते हैं। सक्सेसिव यानी कि एक के बाद एक। तो आपने इन्फॉर्मेशन ले ली, अटेंड कर ली, आपने प्रोसेसिंग कर ली, अब लास्ट में आप प्लानिंग करेंगे, आपके पास सारी चीज़ें हैं तो अब आप उस चीज़ को प्लान करोगे कि कल अगर मेरा टेस्ट है तो मैं इसकी कैसे प्रिपरेशन करूँगा, कि आपको जो आपका खेलने का टाइम है आप वो थोड़ा कम करोगे या फिर जो आपको वीक सब्जेक्ट्स हैं आप पहले उसको कवर करोगे। तो ये प्लानिंग में आ जाता है। तो ये एक सीरीज़ ऑफ प्रोसेस है जो हम हमारे ब्रेन में चलते हैं एक किसी भी सिचुएशन या स्टिमुलस को अटेंड करते टाइम। अब बात करते हैं इंडिविजुअल डिफरेंसेस इन इंटेलिजेंस के लिए। तो इंटेलिजेंस हमारा एक एट्रीब्यूट था, अब हम ये समझेंगे कि उसकी वजह से हमारा जो वेरिएशन है या फिर हम लोगों में एक डिफरेंस किस तरीके से क्रिएट होता है और क्यों क्रिएट होता है। तो जनरली साइकोलॉजिस्ट अपनी स्टडीज़ से ये बताते हैं कि जो दो मेन तरीके जो हैं डिफरेंट करते हैं हम लोगों को एक दूसरे से इंटेलिजेंस के बेसिस पर। पहला है नेचर, यानी कि आपकी जो इंटेलिजेंस है वो आपकी हेरिटेंस के थ्रू मिली है, वो आपकी जेनेटिक्स के थ्रू मिली है। जनरली ये देखा गया है कि स्टडीज़ में ये फाइंड किया गया है कि अगर आपके बायोलॉजिकल पेरेंट्स अगर इंटेलिजेंट हैं बहुत ज़्यादा या फिर उनमें कोई पर्टिकुलर इंटेलिजेंस है फैक्टर, तो वो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि वो आप में भी प्रेजेंट होंगे। सेकंड पर्सपेक्टिव ये है कि अगर आप उस पर्टिकुलर इन्वायरमेंट में हैं या फिर आपकी सराउंडिंग्स इस तरीके की है कि आपको वो स्किल सीखने को मिले, वो इंटेलिजेंस आप में आई है, तो वो आपके इन्वायरमेंट का या फिर आपके सराउंडिंग्स का वो फैक्टर है, उसमें नेचर का रोल बहुत कम है। तो ये दोनों ही फैक्टर्स हैं जो आपकी इंटेलिजेंस को ग्रो करने में और इंटेलिजेंस को आप में अडेप्ट करने में रोल प्ले करते हैं। तो इन्हीं डिफरेंस को जो नेचर के बेसिस पे होता है और आपके नर्चर के बेसिस पे होता है, ये दो तरीके की हमारी स्टडीज़ हैं, ये हेल्प करती हैं। पहली टाइप की स्टडीज़ होती हैं ट्विन स्टडीज़। ट्विन स्टडीज़ यानी कि आपके ट्विंस जो होते हैं, हम उनके बीच में कोरिलेशन फाइंड करते हैं कि जो ट्विंस की जो क्वालिटीज़ है वो कितनी ज़्यादा सिमिलर है, जस्ट बिकॉज़ उनमें जेनेटिक्स जो हैं वो सेम है। सेकंड तरीके की जो हमारी स्टडी है वो है अडॉप्शन स्टडीज़। अडॉप्शन स्टडीज़ हमारे सराउंडिंग्स या फिर हमारे सिचुएशनल जो फैक्टर्स हैं उनकी इम्पोर्टेंस हमें शो करने में हेल्प करती है। तो ट्विन स्टडीज़ के बेसिस पे जो हमको रिसर्च फाइंड आउट की है हमने, वो ये है कि सबसे ज़्यादा कोरिलेशन जो है क्वालिटीज़ का या इंटेलिजेंस का वो आइडेंटिकल ट्विंस में हुआ है। आइडेंटिकल ट्विंस में जो कोरिलेशन है पॉइंट नाइन परसेंट का है। इसका मतलब यह है कि नाइन्टी परसेंट जो क्वालिटीज़ हैं वो आइडेंटिकल ट्विंस में सिमिलर पाई गई हैं। फिर आता है आइडेंटिकल ट्विंस जो कि सेपरेटेड हैं चाइल्डहुड से, यानी कि जो ट्विंस बॉर्न हुए थे बट उनको अलग अलग सर्कमस्टांसेस में रखा गया था, उनमें जो कोरिलेशन है वो पॉइंट सेवन टू का है, यानी कि सिर्फ सेवेंटी परसेंट क्वालिटीज़ उनमें सिमिलर पाई गई थी। फिर आता है फ्रेटर्नल ट्विंस, यानी कि ट्विंस हैं बट आइडेंटिकल नहीं हैं। जनरली ये एक गर्ल और एक बॉय में देखा जाता है, तो इनमें कोरिलेशन जो है वो सिक्सटी परसेंट का है।
फिर हम देखते हैं सिबलिंग्स रेयर्ड टुगेदर, यानी कि जो सिबलिंग्स हैं जो कि ट्विंस नहीं हैं, जिनमें काफ़ी एज डिफरेंस है, उनको एक साथ अगर हम रेयर अप करते हैं तो उनमें कोरिलेशन जो है वो 50% का है, यानी कि और कोरिलेशन कम हो चुका है। सबसे लास्ट में हम देखते हैं कि सिबलिंग्स रेयर्ड अपार्ट, यानी कि सिबलिंग्स जो है अलग अलग जिनकी हमने रेयर अप किया किया था, उनका सिर्फ पॉइंट टू फाइव कोरिलेशन यानी ट्वेंटी फाइव परसेंट क्वालिटीज़ उनमें सेम है। अब बात करते।